नमस्कार आप देख रहें इंडियन प्राइम न्यूज और मैं आपके साथ विजाया दो तो चलते इस वक्त की बड़ी खबर क्यों उत्तर प्रदेश के कानपुर देहाद जिले में एक दलित यूबा की बेरहमी से पिटाई का मावला सामने आया है आरोप यह है कि प्रेम प्रशंग के आरोप में लड़की के घरा और गाउवालों ने यूबा को पहले पेड़ से बांद कर पीटा फिर उसके बाद प्राइबिट पार्ट में डंडा तक डाल दिया बताया जा रहा है कि घंटों पिटाई करने के बाद वह अदबरा हो गया था सूचना वर पहुचे यूबा के परजन उसे कानपुर के हायरेक्ट अस्पतार में भरती कराया जहां उसका इलाज चल रहा है हलांकि वीडियो सामने आने के बाद मामले में आरोपियों के खिलाब एफाईयर दर्जी की गई है मामला अकबरपुर थानाच्छेट के कमालपुर गाउं का है बता दें कि कानपुर दिहाद के पतारी गाउं में रहने वाला सर्वन पुताई का काम करता है वेपास के ही गाउं कमालपुर में पताई करने गया था इस दोरान गाउं में रहने वाले संजय पार्ट की बेटी से दोस्ती हो गई काम खत्व होने के बाद भी फोन पर दोनों की बातचीत होने लगी संजय को इस बात की जानकारी होने पर बेटी से फोन करवा कर उसे गाउं में मिलने के लिए बुलाया इसके बाद पहले से ही घात लगाए बैठे संजय समेथ अन्य लोगों ने सर्वन को दवोच लिया पहले उसे पेड़ से बांद कर डंडों से बेरहमी से पीटा इसके बाद उसके प्राइवेट पार्ग में डंडों से पीटा और डंडा भी डाल दिया